नमस्तेकार और आजिम कड़े हैं इंडियन पिकप ट्रक के सामने जिसका नाम है महिंदरा बोलेरो कैमपर 1993 में लॉंच होई थी और ये 2021 का 2nd जनरेशन फेसलिफ वेरियंट आप देख रहे हैं सिफ डीजल में आती है रेंज शुरू होती है एक शोरूम 9,00,000 रुपीज से और टॉप मडली कीमत है 9,54,000 रुपीज और ये टॉप मोडल गोल्ड ZX आप देख रहे हैं ये टू वील ड्राइव मोडल है फोर वील ड्राइव का भी ऑप्शन है सिंगल कैब और चैसी वेरियंट्स भी आते हैं बोलर रुपेक अपके कैमपर का कैश फैन ऑप्शन भी एवलिबल है सेवन सीटर स्टेंडर बोलेरो की प्राइस श्रू होती है 9,00,000 रुपीज से महिंद्र सिमराउन और इन्फोर्सर भी का जाता है इसे कुछ कंट्रीज में तीन साल 1,00,000 किलो मेटर की वारंटी महिंद्रा देती है बोलरो कैमपर पर इसे श्याम कुमार अलेपली और संजे श्रिवास्तव ने मिलकर डिजाइन किया है इसकी इंडिया और यूरुगे में असेंबली होती है 1,000 kg की पेलोड कैपेसिटी है फॉग लाइट कले स्पेस, रिफ्लेक्टर तो हुक है आगे पीछे सस्पेंशन में स्प्रिंग स्टिफनेस है क्रोम फिनिश में ग्रिल महिंद्रा का लोगो और ये हेड्लैम्प दो वाइपर्स है 80 km पर आर लिमिटेट टॉस स्पीड है रूफ पे डिजाइन है हुक्स दिये गए है इजी लोडिंग के लिए नए बॉडी ग्राफिक्स है बोलेरो कैम पर गोल्ड जेडेक्स का स्टिकर फॉट स्टैप अर्माड़ा पिकप को रिप्लेस किया था बोलेरो ने 4.8 मिटर लेंथ है 1.6 मिटर हाइट है लगबग 1700 kg कर्ब वेट है 2700 kg ग्रॉस वेट है 185 mm ग्राउंड केरिंस है और कैश वैन वेरियंट की 191 mm ग्राउंड केरिंस मिलेगी और ये हैं 15 इंच के स्टील वील आगे डिस्क प्रेक्स और पीछे ड्रम प्रेक्स मिलेंगे ट्यूब के साथ रेडियल टायर्स हैं कैश वैन वेरियंट में रेडियल ट्यूबलेस टायर्स मिलेंगे कमफर्ट, स्टाइलिंग और पर्फॉर्मेंस के लिए बनाई है महिंदरा ने बोलारो कैमपर सिंगल प्लेट ड्राइ क्लच है आगे कोई स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे रिजिड एक्सल के साथ लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे हाइड्रॉलिक डबल एक्टेंग टेलेस्कोपिक टाइप शॉक एब्जॉर्वर्स है और ये टेल लाइट रियर सेंसर्स है महिंदरा का लोगो स्पेर वील पीछे सेफटी ग्रिल है हाई मांट स्टॉप लैम्प है सेफटी के अंदर सेंटर लॉकिंग वाइकल इमोबी लाइजर और ये लार सीट बेल्ट मिलेंगे महिंद्रा उदय के अंदर स्टूदेंट स्कॉर्शिप बेनिफेट्स और एक्सिदेंटल डेथ इंशॉरेंस भी मिलेगा स्टाइलिश ग्राफिक्स हैं एक्साइस टेल पाइप और यहां से बढ़ेंगे डीजल आइए बूट उपन करके देखते हैं 1.4 मिटर लंबा और 1.5 मिटर चौड़ा कार्गो बॉक्स है और यहां आपको मिलेगी 1000 केजी की पेलोड कैपेसिटी आईए पीछे का पैसेंजर साइड डूर खोल कर देखते हैं डूर पे हैंडल बार है आम रेस्ट है और यह हैं फॉक्स लैदर एपॉस्ट्री फैब्रिक एपॉस्ट्री का भी ऑप्शन है दो अध्जस्टेवल हैड रेस्ट है प्लेन रूफ है सीट के बीचे पॉकेट्स मिलेंगी रीडिंग लाइट दी गई है उपर सीट बेल्ट और असे देखता है डैश्पॉर्ट बीज और टैन फिनिश है डैश्पॉर्ट पे रीडिंग लाइट है है हैंडल बार सीट बेल्ट आइए फ्रेंट पैसेंजर साइड दोर खोल कर देखते हैं वाइस इतनी आगी की सीट टूल केट है आइए ड्राइवर साइड दोर खोल कर देखते हैं यह पर भी दोर पे हैंडल बार दिया गया है आम रेस्ट है और यह टार प्रेशन फॉमेशन स्लाइडिंग और एक्लाइनिंग फ्रेंट सीट सेंग फॉक्स लाइधर अपॉल्स्ट्री पेडल्स यह लाइट और रिजनरेशन का बटन थोड़ी स्पेस पार विंडों के कंट्रोल्स मैंवल हैंड ब्रेक दो ग्लास होल्डर और यह है फाइव स्पीड मैंवल ट्रांस्मिशन यहां अगे थोडी स्पेस ट्रेल वोल्ड का पॉर्ट और यह एसी कंट्रोल दो एसी वेंट और यह डैशबॉट के फिनिश हैंडल बार है ग्लोब बॉक्स फर्स्टेट केट और यह पैसंजर साइट संवाइजर रियर व्यू मिरर ड्राइवर साइट संवाइजर और यह है नया थ्री स्पोक पावर स्टेरिंग यह लाइट के कंट्रोल वाइपर के कंट्रोल और यह दिजिटल इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा पूलेंट तम्परेचर फ्यू लेवल स्पीड आर्पीएम ओडोमिटर ट्रिपमेटर और कई वार्निंग लाइट्स ओडोमिटर दो ट्रिपमेटर हैं आये बॉनेट खोलते हैं और देखते हैं डीजल एंजन तो यह है 2500cc इनलाइन फोर्स सिलेंडर टर्बो चार्ज महिंद्रा M2DICR डीजल एंजन 75 वार्स पावर है 200 अनम टॉर्क है और 80 क्लमेटर पर आर के लिए टॉस स्पीड है और 13 का एवरिज मिलेगा 57 लिटर के फ्यूल टैंक से एक्साइड की बैटरी है 2500cc एंजन आई है 75 वार्स पावर और 200 अनम टॉर्क इकजन फोर्मेशन तो कैसे लिए आपको महिंद्रा बोलारो कैम पर हमें कमेंट्स में बताइए थैंक्यू ्फप contemporary भीज़िय के ref खिमपाटर की साथ करते है कर देच वार्स प्यक्ट लिए है आई झाल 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 झाल